इस वीडियो में हम जानेंगे DM की फीलिंग्स कैसे चेंज होते हैं, कैसे अवेकन होते हैं, क्या है प्रोसेस, कैसे होता है ये सारी चीज़ें। ऑफ कोर्स यहाँ पे एक divine feminine आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें बताएंगी जो कि आपको पूरा सुनना बहुत इंपॉर्टेंट है। एक इंस्पिरेशन है वो आपके लिए। और वो हाँ, ऑफ कोर्स उसने ग्रेटिट्यूड भी पे किया है स्टार्टिंग में, बट लास्ट तक के आप ज़रूर उनकी बातें सुनिए ताकि आपको क्लैरिटी मिले, आपको समझ सके। आपके बहुत सारे क्वेश्चंस के आंसर इस, इस वीडियो में, इस ऑडियो के थ्रू, ये एक सोल सिस्टर के ऑडियो के थ्रू आपको मिलेंगे। आपके मन में बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं, मुझे पता है। वो क्वेश्चंस ऐसे ही कुछ होंगे जो अभी divine feminine ने इस ऑडियो में बताया है। तो सब लोग पूरा वीडियो ज़रूर सुनिए। God bless you all, love you all.
Hello my dear soul family, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बहुत ही स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, सुरक्षित होंगे और एकदम खुशी खुशी हैप्पी हैप्पी होंगे, एकदम खुशनुमा मिजाज में होंगे, रेगुलर डिसिप्लिन के साथ अपना inner work भी कर रहे होंगे। और मुझे पूरा भरोसा है कि यहाँ पर कई लोगों का reunion भी हो चुका है और जिन लोगों का नहीं भी हुआ होगा उन सब का बहुत ही जल्द reunion होने वाला है। अब आप सब पूछोगे कैसे? वो ऐसे कि जो हमारा ये ट्वेल्व ट्वेल्व पोर्टल है ना, वो इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग, पावरफुल और मैजिकल है ना कि इसके आते ही हमारी क्लास में कई लोगों का reunion हो चुका है। राइट, इसके आते ही हमारी क्लास में कई लोगों का reunion हुआ और मुझे पूरा भरोसा है कि आप सबका भी reunion बहुत ही जल्द होगा। लेकिन उससे पहले आप सब मुझे एक बात बताइए कि reunion के लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्या है? Inner work, right? अब inner work वो भी कैसा होना चाहिए? प्रॉपर inner work, डिसिप्लिन के साथ किया गया inner work, राइट? और ये डिसिप्लिन के साथ प्रॉपर inner work कब होता है? जब हमें प्रॉपर गाइडेंस मिलती है, राइट? यस। और प्रॉपर गाइडेंस कौन दे सकता है? एक अच्छा गुरु, एक सच्चा गुरु। एक अच्छा गुरु और एक सच्चा गुरु ही हमें प्रॉपर गाइडेंस दे सकता है। वैसे ही है हमारी प्यारी सी RadhaKrishna दी। उन्होंने कदम कदम पर हमें गाइड किया, कदम कदम पर हमें ये बताया कि क्या चीज़ें सही हैं, क्या चीज़ें गलत हैं, कहाँ हमें खुद को चेंज करना है, क्या हमें सिचुएशन को कैसे डील करना है, खुद को कैसे हील करना है, वो हर चीज़ें दीदी ने हमें कदम कदम पे बताई। और मैं आप सबकी ये रिक्वेस्ट करूँगी कि आप लोगों में से अगर किसी को भी कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, कोई भी प्रॉब्लम है कि inner work कैसे करना है या inner work प्रॉपरली कैसे करना है या डिसिप्लिन के साथ कैसे करना है या फाइनेंशियली कोई प्रॉब्लम है या कोई भी इशू हो, तो जल्द से जल्द जाइए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे RadhaKrishna दी से कांटेक्ट कीजिए, क्योंकि मुझे पूरा यकीन है कि हमारे RadhaKrishna दी बहुत अच्छे से आप लोग को समझाएगी। और जल्दी से जल्दी हो पाए तो हमारे RadhaKrishna दी हमारे के क्लास को, हमारे universe के क्लास को ज्वाइन कीजिए, क्योंकि आपको नहीं पता है कि जो हमारी जो क्लास है वो इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एंड पावरफुल है कि यहाँ आते वो हर चीज़ें होने लगती है जो कभी हमने सोचा ना था। मतलब बहुत ही मैजिकल चीज़ें होने लगती है। यहाँ आते ही लोगों के reunion हो जाते हैं, यहाँ आते ही फाइनेंशियली स्टेबिलिटी आ जाती है, यहाँ आते ही अपने बेस्ट वर्जन बनने लगते हैं, यहाँ आते ही हम अपने हाईएस्ट सेल्फ से कनेक्ट होने लगते हैं, यहाँ आते ही हमें universe पे ट्रस्ट भरपूर होने लगता है। मतलब वो हर चीज़, वो हर चीज़ होने लगती है जो कभी लगता था कि कभी नहीं हो पाएगी, वो हर इम्पॉसिबल चीज़ पॉसिबल होने लगती है। तो प्लीज़ जिसको भी कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो जल्द से जल्द आइए और हमारी प्यारी सी क्लास को ज्वाइन कीजिए। हम खुशी से आप सबका welcome करते हैं। We welcome you all. और इसी क्लास की वजह से, इन क्लास की मैम की गाइडेंस की वजह से, मेरी सोल सिस्टर्स की ब्लेसिंग्स की वजह से, सबकी वजह से मेरी लाइफ में, मेरे DM की लाइफ में भी काफ़ी चेंजेस आए। और वो चेंजेस जो आए मैं आप सबको आज बताना चाहती हूँ, तो ध्यान से सुनिएगा मेरे एक्सपीरियंसेस। तो बात ये है कि जैसे ही मैंने यूनिवर्सिटी क्लास ज्वाइन की तो कुछ दिनों बाद ही मेरा तो reunion हो गया था। पर जैसे कि आप सब जानते हैं कि चीज़ें एक साथ नहीं होती, धीरे धीरे होती है। तो वैसे ही मेरी लाइफ में भी धीरे धीरे चेंजेस आ रहे थे। मुझे भी लगता था कि universe कैसे मेरे DM अवेकन होंगे, कैसे वो मतलब मुझे एक्सप्रेस करेंगे चीज़ें। मतलब मेरे लाइफ में, मेरे मेरे मन में बहुत से सवाल थे। लेकिन आप ही सब बताइए, चेंजेस तो तब आते हैं ना जब हम खुद में वर्क करें। मतलब दी ने भी, दी भी हमेशा यही कहती है कि हम खुद पे वर्क करो तब धीरे धीरे चेंजेस आएंगे। हमें लगता ज़रूर है कि हमारे DM में चेंजेस क्यों नहीं आ रहे, लेकिन आप सबको पता है कि हमारे DM हमें मिरर करते हैं। तो जब तक हम खुद पे वर्क नहीं करेंगे, खुद को चेंज नहीं करेंगे, तो हमारे DM कैसे चेंज होंगे, राइट? तो दी की गाइडेंस की वजह से मैंने खुद पर वर्क करना चालू किया और ख़ुद पर धीरे धीरे चेंजेस आते गए, आते गए, आते गए, आते गए। मेरे बहुत से इश्यूज़ हील हुए, मुझे फाइनेंशियली स्टेबिलिटी मिली और universe की कृपा से मैं एक स्टूडेंट हूँ, पर मैं अपनी हॉबी के वजह से इतनी फाइनेंशियल स्टेबल हो गई हूँ कि हर महीने मुझे universe की ब्लेसिंग्स की वजह से यूनिवर्सिटी क्लास की फ़ीस के लिए अमाउंट जमा हो जाते हैं। मैं पहले फाइनेंशियल स्टेबल नहीं थी, बट universe के ब्लेसिंग्स की वजह से, दी के गाइडेंस की वजह से मैं हर महीने दी को फ़ीस खुद के पैसों से दे पाती हूँ। ये हुआ ना मैजिकल वाली बात। यस। इसके अलावा भी मेरे ही नहीं बल्कि मेरी DM के लाइफ में भी काफ़ी चेंजेस आए। वो DM जो मुझे कभी अपने दिल की बात नहीं बताते थे, मुझसे दूर भागते थे, या मुझे कभी भी वो खुल कर वो हर चीज़ें नहीं कहते थे जो वो उन्हें कहना चाहिए, हर चीज़ें मुझसे छुपाते थे या कभी भी चीज़ों को एक्सप्रेस नहीं करते थे, लोअर चक्रा से ऑपरेट करते थे। आज वो काफ़ी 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 हद तक चेंज हो गए हैं। दी की गाइडेंस की वजह से, ब्लेसिंग्स की वजह से, universe की वजह से, inner work की वजह से। मेरी DM पिछली बार जब मैं उनसे मिली थी तो मैंने खुद ये कनेक्शन को एक्सेप्ट किया एक्सेप्ट किया कि यस हमारा कोई स्पेशल कनेक्शन है। मैं समझता हूँ कि मेरे मन में भी तुम्हारे लिए वही फीलिंग्स है जो तुम्हारे मन में मेरे लिए है। वो इंसान जो जिसने मुझे कभी आई लव यू नहीं कहा, उन्होंने मुझे आई लव यू कहा, एक बार नहीं, दो बार नहीं, कई बार अलग अलग तरीके से उन्होंने मुझे अपने दिल की बात कही। और इनफैक्ट अभी भी वो इस प्रोसेस में हैं, वो अभी भी आगे बढ़ रहे हैं धीरे धीरे वो भी inner work कर रहे हैं। और वो इंसान जो पहले लोअर चक्रा से काफ़ी ऑपरेट करते थे, मैं बहुत डरती थी कि यार मैं कैसे समझाऊँ उन्हें, कैसे समझाऊँ मैं universe. लेकिन दी की गाइडेंस के वजह से, दी की ब्लेसिंग्स के वजह से, inner work की वजह से वो इंसान पिछली बार जब मैं उनसे मिली थी तो वो सिर्फ़ और सिर्फ मुझसे प्यारी प्यारी बातें कर रहे, मेरे साथ टाइम स्पेंड कर रहे। इनफैक्ट जब मैंने उनसे ये कहा कि अगर आप मैं आपसे, मैं आपको अगर कुछ भी नहीं, मतलब अपने आप को अगर मैं छूने भी ना दूँ आपको, मतलब जैसे कि अगर मैं आपको अपने आप को टच भी ना करने दूँ तो भी आप क्या मुझसे मिलेंगे? तो बोलेंगे, तो उन्होंने कहा था कि हाँ मैं तो तब भी मैं तुमसे मिलूँगा। तो मैंने पूछा क्यों? बोलते उन्होंने मुझे फिर ये कहा कि मैं, मुझे तुम्हारे साथ टाइम स्पेंड करना अच्छा लगता है। सोचो वो इंसान जो सिर्फ़ और सिर्फ लोअर चक्रा से ऑपरेट करते थे, अब सिर्फ़ और सिर्फ मेरे साथ टाइम स्पेंड करने के लिए मुझसे मिलते हैं, मुझसे प्यारी प्यारी बातें करने के लिए। वो जो उन्होंने मुझे कभी भी अपने दिल की बात खुलकर नहीं कही, जो उन्होंने मुझसे हर बात पूछने पर भी छुपाई। मैंने हर बार उनसे पूछती थी मैं कभी कि क्या हुआ है, क्या तकलीफ़ है, बताइए मुझे, बट उन्होंने मुझे कभी नहीं बताया पूछने पर भी। वो मिलने पर इस बार मुझे वो हर बात बताए, हर प्रॉब्लम्स मुझे बिना कहे बिना बोले उन्होंने मुझे हर बात शेयर की कि ऐसी ऐसी बात थी, ये प्रॉब्लम है मुझे, ये प्रॉब्लम्स आ रही है, बताओ ना मैं कैसे करूँ, कैसे हील करूँ, कैसे करूँ। उन्होंने मुझे खुद ये सारी बातें बताई। बताओ ये सब कैसे, इतना चेंजेस कैसे आ सकता है? ये सिर्फ़ और सिर्फ daily inner work करने से आ सकता है, दी की गाइडेंस की वजह से आता है, आ सकता है। एक प्रॉपर गुरु का गाइडेंस होना बहुत ज़रूरी है। दी ने मुझे हर कदम पे गाइड किया, कहाँ पर मुझे, मैं गलत हूँ, कहाँ पर मुझे किस तरीके से स्टेप लेना है आगे, वो हर चीज़ दी ने मुझे गाइड किया। इनफैक्ट मुझे कभी कभी ये लगता था कि मैं कैसे कर पाऊँगी, कभी कभी मुझे लगता था कि मुझसे नहीं होगा, बट दी ने सब कुछ हैंडल किया और सब कुछ बहुत अच्छे से समझाती थी दी, बहुत अच्छे से हर चीज़ दी ने मुझे समझाया। और आज उन्हीं की वजह से मेरे DM बहुत अच्छे से हर चीज़ समझते हैं, एक कनेक्शन समझने लगे हैं। और इनफैक्ट ये भी मान गए हैं कि मैं रेगुलर करूँगा, तुम बोलोगी तो मैं रेगुलर चक्रास करूँगा। चक्रास के लिए भी मान गए हैं। सोचो वो इंसान जो चक्रास नहीं करते थे, उन बोलने पर भी नहीं आए, सब बकवास है ऐसा बोलते थे, लेकिन अब वो चक्रास के लिए भी मान गए हैं। बताओ इससे ज़्यादा अच्छी बात क्या हो सकती है एक DF के लिए कि उसके DM में इतने सारे चेंजेस आ रहे हैं, स्पिरिचुअली अवेकन हो रहे हैं वो पूरी तरीके से, अपने अपने टारगेट्स पर, अपने एम पर फोकस हो रहे हैं, डिवाइन पे फोकस हो रहे हैं। इससे अच्छा क्या हो सकता है, आप सब बताइए, है ना? इससे ज़्यादा अच्छी बात कोई नहीं हो सकती। तो मैं आप सबको यही कहूँगी कि जल्दी से हमारी दी से कांटेक्ट कीजिए, हमारी क्लास को ज्वाइन कीजिए, क्योंकि और डेली प्रॉपर inner work कीजिए, क्योंकि प्रॉपर inner work करना बहुत ज़रूरी है और प्रॉपर गाइडेंस भी बहुत ज़रूरी है। क्योंकि कभी कभार हम अपने इमोशंस में आके ऐसी ऐसी गलती कर बैठते हैं ना कि गलत गलत स्टेप ले लेते हैं, अच्छा खासा चीज़ें बिगाड़ देते हैं। लेकिन जब प्रॉपर गुरु का गाइडेंस होता है ना तो हम वो गलतियाँ नहीं करते, वो गुरु हमें बचा लेता है वो गड्ढे से, गड्ढे में गिरने से, वो हर चीज़ से मतलब हम हमें मतलब वो जो नुकसान होने वाला है होता है ना, वो गुरु की प्रॉपर गाइडेंस की वजह से वो नुकसान फ़ायदे में बदल जाता है। और ये सब सिर्फ़ और सिर्फ मेरी प्यारी दी की वजह से हुआ है, उनकी ब्लेसिंग्स की वजह से, उनके आशीर्वाद की वजह से, उनके गाइडेंस की वजह से और हमारी प्यारी सोल फैमिली की वजह से, उनके साथ की वजह से। तो आप सब प्लीज़ रेगुलर inner work कीजिए, डिसिप्लिन के साथ inner work कीजिए और विश्वास रखिए universe पर, क्योंकि universe हम सबसे बहुत प्यार करते हैं। हम सब हमारे universe के प्यारे बच्चे हैं, जैसे हमारी दी कहती है कि हम सब अपने universe के प्यारे बच्चे हैं, हम सबसे हमारे universe बहुत प्यार करते हैं, वो कभी भी हमारे लिए गलत नहीं करेंगे। तो universe पे विश्वास रखिए, टोटली सरेंडर कीजिए, क्योंकि जब universe है साथ तो फिर क्या डरने की बात है ना। Thank you universe, love you universe, thank you so much the, thank you, thank you so much, thank you so much the, I love you so much the, and thank you to all my dear soul family. I love you so much all of you. Thank you so much universe, I really love you universe. Thank you so much everyone for listening my experience and listening my audio. Thank you so much universe, thank you, thank you so much to all of you. Love you all, God bless you all.